हेई गाईज तेस इस सुबो मगरवाल एंड यूर वाचिंग साइवर बाबा तो फ्रेंड आज की वीडियो ना तो कोई टेक वीडियो है और ना ही कोई चैनल की कैटेगरी से लिटेड है आज की इस वीडियो में मैं आपको अपनी सिल्बर प्ले बटन देखाने वाला हूँ जो की फाइनली हमको मिल चुकी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह रही हमारी सिल्बर प्ले बटन जो कि finally दो साल के बाद मुझे मिल चुकी है तो यहार मैंने बहुत सारे चैनल पर इस प्ले बटन को देखा है बट कभी भी मैंने इस बटन को अपने हाथ में पकड़ के नहीं देखा अब यहाँ पर आप देखेंगे टॉप में आपको यहाँ पर यूटूब का लोगो देखने मिलता है और नीचे यहाँ पर लिखा हुआ है प्रेजेंटेट टू साइबर बाबा फॉर पासिंग वन लेक सस्क्राइबर तो यहाँ बहुत बड़ा अचीवमेंट है हमारे इस चैनल के लिए और मैं आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि यार आप लोगों के इस सपोर्ट के कारण मुझे इस सिलबर पले बटन मिली है और यार इसकी जो बैल्यू है वो मेरे साब से सिर्फ और सिर्फ एक क्रियेटर बता सकता है अगर आप किसी थार्ड परसन से पूचेंगे इसकी बैल्यू तो मेरे साब से इसकी बैल्यू का अंदाजा सिर्फ और सिर्फ एक क्रियेटर बता सकता है क्योंकि यार इस milestone तक पहुँचने और इस button को हासिल करने में उसने बहुत महनत की होगी अब यार आज की डेट में मैंने देखे हैं बहुत सारे यूटूबर चैनल्स हैं जो की starting stage पर हैं अभी उन्होंने चैनल को start किया है तियार उन सभी लोगों से से रपोर्ट सिर्फ मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि अगर आपने अपना YouTube चैनल start किया है तो आप उसे आगे तक लिकर जाएं आपको बीच में बहुत सारी problems होंगी और यार सभी को होती है ऐसा को YouTuber या कोई creator नहीं है जिसको problems ना हो हो सकता है कि आपको एक लंबा समय भी हो गया हो 5-6 मैनी भी हो गया हो हो सकता है कि एक साल भी हो और अब तो YouTube ने अपनी जबसे policy अपडेट की है तब से आपको 4000 गंटे का watch time और कम से कम आपके चैनल पर एक सार subscriber भी होने चाहिए बट आप उस चीज़ पर regular महनत करते रहें अगर आपने आज अपना चैनल create किया है हो सकता है कि आज आपकी वीडियोस को कोई वास्चना करे आपकी उस वीडियोस पर एक view हो हो सकता है कि उस टाइम के बाद उस पर दो हो हो सकता है कि 5 हो 10 हो और यार शुरुबात ऐसे ही होती है शुरुबात में किसी भी creators की वीडियोस पर व्यूज नहीं आते क्योंकि व्यूज को आने के कोई resources ही नहीं होते ना आपके पास subscriber होते हैं ना आपस audience उड़ी होती है और वही starting level पर user सोचते सोचते finally अपने channel को बंद कर देते हैं लेकिन उनको इस चीज का अंदाजा बिल्कुल भी नहीं होता कि शुरुबात में ही आपको मेहनत करनी होती है जब एक बार आपके पास subscribers आते हैं तो automatic ही आपकी वीडियोस पर यूज आते हैं बहुत सारी users हैं जो कि दो मेने या फिर तीन मेने या फिर चार मेने तक भी काम करते हैं क्योंकि इनी टाइम में सबसे ज़्यादा frustration होती है तो यार अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें क्योंकि मैंने भी जब अपना first channel बनाये था तो इस channel पर भी करीब 10,000 की something subscriber थे और YouTube ने उसे बंद कर दिया फिर एक नए से सुरुवात की और आज आप देख सकते हैं तो यार at the end मैं सिर्फ फोर सिर्फ आपको इतना ही suggestion दूँगा कि अगर आप YouTuber अभी new है या फिर YouTuber आने का सोच रहे हैं तो यहाँ पर आपको actual मेहनत करनी होगी यहाँ पर आपको कोई shortcut काम नहीं आएगा नहीं का आपको कोई trick काम आएगी यहाँ पर आपकी actual मेहनत रंग लाती है काम पर आपको की बापको काम वाँ जापको काम करना ही करना बादस से आपarl Birthday खरह हो खर्याए रादस के व Middle